जय हिंद दोस्तों, मैं अंकित भ्यूटा स्वागत करता हूं आपका MAHASU ACADEMY SOLAN में। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मेन मोटिव ये है कि जो अभी हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती में नए नियम आए हुए हैं, उन सभी नियमों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, एज क्या रहने वाली है, क्या एज रिलैक्सेशन मिल रहा है, टोटल नंबर कितने हो गए, हाइट के कितने हो गए, एनसीसी के कितने हो गए। तो दोस्तों, आपकी हाइट जितनी भी होगी, आपकी हाइट के यहाँ पे आपको नंबर बताए जाएंगे। तो दोस्तों, जितने भी नियम हैं उन सभी को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। तो यहाँ पे सबसे पहले यही बात करेंगे कि जो आपकी फॉर्म भरने की, यानी जो एचपी पुलिस के फॉर्म भरे जाएंगे उसमें क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है। तो दोस्तों, अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश जो पुलिस की भर्ती 2024 में होने वाली है उसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू रहेगी, यानी आपने प्लस टू पास करी हो तो आप इस भर्ती के लिए भर्ती जो फॉर्म निकलेगा उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, पहली बात हमने डिस्कस करी क्वालिफिकेशन वाली। अब दोस्तों बात करते हैं कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपका एज क्या रहने वाला है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, हाइट मेल फीमेल में क्या रहने वाली है और साथ के साथ चेस्ट क्या भी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप दोस्तों 18 से 25 के बीच की एज आपकी होनी चाहिए, यानी पुलिस भर्ती देने के लिए आप 18 साल के पूरे होने चाहिए और जो इसकी अंतिम है वो 25 वर्ष रहने वाली है, यानी 18 से 25 के बीच जिसका एज ग्रुप है वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। क्वालिफिकेशन का डिस्कस करा, टेन प्लस टू रहने वाली है। और दोस्तों हाइट का, अगर आप मेल हो तो आपकी पाँच फुट छः इंच हाइट रहेगी और अगर आप फीमेल हो तो पाँच फुट दो इंच आपकी हाइट होनी चाहिए। इसके बाद आपके दोस्तों जो चेस्ट का है वो मेल कैंडिडेट के लिए ओनली ली जाती है। इसके बाद दूसरी एसटी या आप एससी, एससी या एसटी से कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पे दो साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाता है, यानी आप अगर एससी या एसटी से हो तो दोस्तों 18 साल से 27 साल के बीच का एज ग्रुप ये फॉर्म भर सकता है। क्वालिफिकेशन सेम रहेगी। और दोस्तों अगर आप एससी या एसटी से हो तो हाइट पाँच फुट चार इंच रहेगी और अगर फीमेल की बात करें तो उनकी पाँच फुट हाइट रहेगी। ओबीसी का दोस्तों, ओबीसी का एज क्राइटेरिया सेम है और गोरखा और आपका यहाँ पे गोरखा हो चाहे ओबीसी हो, एज ग्रुप आपका सेम रहने वाला है, क्वालिफिकेशन भी सेम है। और दोस्तों अगर आप ओबीसी से हो तो आपकी जो हाइट है वो पाँच फुट छः इंच रहेगी और अगर आप गोरखा से हो तो दोस्तों यहाँ पे पाँच फुट चार इंच रहने वाली है। और फीमेल में दोस्तों, अ, ओबीसी में पाँच फुट दो इंच और दोस्तों अगर आप गोरखा से हो तो आपकी पाँच फुट रहने वाली है। तो एक्स सर्विसमैन हो, कोई, अ, यहाँ पे होम गार्ड हो तो दोस्तों आप अपने हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं, क्योंकि हम वीडियो को लंबा नहीं करना चाहते हैं। तो दोस्तों ये बात थी यहाँ पे कैटेगरी की, एज की, एजुकेशन की, हाइट मेल फीमेल में, और दोस्तों चेस्ट क्या रहने वाली है आप इस स्लाइड में देख सकते हैं। इसके बाद आगे निकलते हैं कि आपकी हाइट कितनी है, तो आप यहाँ पे हाइट के हिसाब से अपने नंबर देख सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जो रिक्वायर्ड थी आपकी हाइट, वो दोस्तों पाँच फुट और पाँच फुट सात इंच के पार थी। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप यहाँ पे मेल की बात करें, अगर आप पाँच फुट सात इंच के हो तो आपको यहाँ पे हाइट के नंबर नहीं मिलने वाले। और अगर फीमेल में बात करें, आप पाँच फुट तीन इंच के हो तो आपको यहाँ पे ज़ीरो नंबर ऐड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपकी हाइट पाँच फुट सात से पाँच फुट आठ के बीच है मेल में, और फीमेल में दोस्तों पाँच फुट तीन इंच से पाँच फुट चार इंच तक फीमेल में है, और मेल में दोस्तों आपको बता दी गई है, यानी आप पाँच सात से पाँच आठ के बीच के हो तो आपको एक नंबर ऐड होने वाला है। और दोस्तों दूसरी बात करें तो अगर आप मेल में पाँच फुट आठ इंच हो से लेकर पाँच फुट नौ इंच के बीच हो, यानी पाँच आठ से पाँच नौ के बीच लड़कों को दो नंबर मिलने वाले हैं। और वहीं फीमेल की बात करें तो पाँच फुट चार इंच से पाँच फुट पाँच इंच तक के लिए फीमेल में दो नंबर मिलने वाले हैं। तो दोस्तों इस स्लाइड में भी आप अपने हिसाब से जितनी आपकी हाइट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप अपने नंबर देख सकते हैं। तो दोस्तों ये बात थी आपकी हाइट की, यहाँ पे मैंने हाइट भी आपकी डिस्कस कर ली। इसके बाद दोस्तों जो आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट है वो क्या रहने वाला है, ग्राउंड में आपके क्या-क्या इवेंट होने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर आपके नया इवेंट इसमें ऐड हुआ है जो 100 मीटर है। आज तक दोस्तों पुलिस में 1500 मीटर की रनिंग होती थी और जंप, लॉन्ग जंप और हाई जंप रहता था, लेकिन इस बार इन्होंने 100 मीटर यहाँ पे दोस्तों शामिल करी हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे अब फिजिकल जो फिटनेस टेस्ट है पीएफटी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों पहली बात ये कि अगर इवेंट यहाँ पे 1500 मीटर है मेल के लिए, यानी मेल के लिए दोस्तों यहाँ पे जो रनिंग है वो 1500 मीटर रहती है, वहीं फीमेल के लिए जो रनिंग है वो 800 मीटर रहती है। तो दोस्तों मेल के लिए जिनके लिए 1500 मीटर रनिंग रहती है उनके लिए जो आपका टाइम है वो दोस्तों पाँच मिनट तीस सेकंड, यानी साढ़े पाँच मिनट का समय मिलता है। पाँच मिनट तीस सेकंड में आपको पूरी रनिंग करनी होती है 1500 मीटर की मेल के लिए, और इसके लिए कोई भी आपको एक्स्ट्रा अटेम्पटेशन नहीं मिलने वाला, यानी एक ही बार आपको दौड़ाया जाएगा। वहीं फीमेल में आपने 800 मीटर की रनिंग करनी है और 800 मीटर की रनिंग के लिए आपको तीन मिनट पैंतालीस सेकंड का समय दिया जाता है। ये आपकी रनिंग वाला इवेंट था। इसके बाद हाई जंप की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे 1.35 मीटर। दोस्तों यहाँ 1.35 मेल के लिए रहता है, जो हाई जंप है इसके लिए आपको तीन चांस मिलते हैं, यानी थ्री अटेम्प्ट आपको मिलेंगे अपना हाई जंप क्रॉस करने के लिए। इसके बाद दोस्तों अगर फीमेल की बात करें तो एक पॉइंट दस मीटर आपका हाई जंप होने वाला है, जिसके लिए आपके लिए तीन चांस दिए जाएंगे। थ्री अटेम्प्ट में आपने हाई जंप को क्वालिफाई करना है। और तीसरा जो यहाँ पे इवेंट ऐड हुआ है हंड्रेड मीटर रनिंग। तो दोस्तों आज तक ये हंड्रेड मीटर रनिंग इसमें नहीं होती थी, लेकिन इस बार इन्होंने ये ऐड कर दी है। तो दोस्तों हंड्रेड मीटर के लिए जो यहाँ पे पुलिस में टाइम दिया जाएगा मेल के लिए वो चौदह सेकंड दिए जाएंगे और इसके लिए भी आपको कोई भी एक्स्ट्रा चांस नहीं मिलने वाला। और दोस्तों हंड्रेड मीटर की जो रनिंग है वो फीमेल ने सत्रह सेकंड में पूरी करनी है, इनके लिए भी कोई भी एक्स्ट्रा यहाँ पे अटेम्प्टेशन नहीं मिलने वाला। अब ब्रॉड जंप की बात करते हैं दोस्तों, जिसको आप लॉन्ग जंप भी बोलते हैं, ये मेल के लिए चार मीटर का रहने वाला है और इसके लिए भी आपको तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे। और दोस्तों अगर फीमेल की बात करें तो ब्रॉड जंप यानी लॉन्ग जंप के लिए जो होने वाला है वो तीन मीटर का होने वाला है और इसके लिए इनके लिए भी दोस्तों तीन जो चांस है वो दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये यहाँ पे नई इन्फॉर्मेशन थी। अब बात करते हैं एनसीसी की, जो एनसीसी सर्टिफिकेट है इसके आपके लिए चार नंबर ऐड होने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप डिटेल में देखें कि अगर आपके पास एनसीसी सी है तो आपको चार नंबर मिलने वाले हैं और अगर एनसीसी बी है तो दो नंबर और अगर एनसीसी ए का सर्टिफिकेट है तो आपको एक नंबर मिलने वाला है। और दोस्तों जो टोटल है वो आपके यहाँ पे चार नंबर है। तो दोस्तों अब अगर मैं यहाँ पे स्टार्टिंग वाली स्लाइड पे आ जाऊं तो यहाँ पे जो नए नियम थे तो उम्र आपकी 18 से 25 होती थी, लेकिन एज रिलैक्सेशन दो साल का मिल रहा है, वो कैटेगरी के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जनरल की 18 से 25 और जो कैटेगरी वाले हैं S C S T O B C उनके लिए 18 से सताईस ईयर है, साल है, वो दिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों जो रिटर्न है वो 90 नंबर का रहने वाला है, आपके 90 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है, तो यहाँ पे 90 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें छः नंबर हाइट के है और चार एनसीसी के है। तो दोस्तों टोटल जो आपका टोटल नंबर है यानी पूर्णांक है वो हंड्रेड का रहने वाला है। तो दोस्तों ये हिमाचल पुलिस भर्ती से लेकर सारी अपडेट थी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।